देख लो चोपाल रे सब बड़ा बड़े राओ जी सब लोग लोग आयाओ देख लो चोपाल देख लो चोपाल रे सब बड़ा बड़े राओ जी सब बना बढ़े याओ जी सब लोग लोग लोगायाँ जी पादिया ने सुद्याओ जी राम राम चौपल देख पड़ा सभी भेन भाईयां को गौनों गौनों स्वागत है दरसक भायोजी हैं कि आप पर जाना कि चौपल का मार्जम सूँ आपने सामाजी कार्थिक वेक्टिकत समझ सास Lazan सुजा विकास सभी चीजहां पर बातियत करता ह produits आज भी आपना बातियां के लिए आपना यूओः भायां का विकास के लिए विषए तोसे अनूस्ष्ट जाती दिन जाती का यूओः वर्क का विकास के लिए महिलाओं का विकास के लिए भारत सरकार काई काई तरीका की स्किन के साथ में महां के साथ में उपस्ती तोह रही है महां का भायन काई तरीका सो सहयोग दे रही है आज में इकारेक्रिम के तैट विशेश तोर साथ हम बातचित कर बता रहे हैं आपन आप इस सब चीज का कवर में बाचित कर से हुज Imagine should come रहां और साथ में आसीस जी गूरा साफ जो कि राषतने डेक़ी के लिए उपाट्जoben माख कि पहले तुम है आई जान बचारे हैं कि आप डिक्की के मार्दियम सून मंखा सेस्टे का भाया ने खूब सारे एक सायता दे रहा हूँ बने विकास के तरफ अग्रशर कर रहा हूँ तो आट डिक्की काई संस्ता है और काई तरीका से काम कर रहा हूँ आपका सब सुपर लु जान काई समया ही है किस प्रकार उनको जो है सरकारिय योज्ञाओ से जोड़ा जाए और किस प्रकार से न को हर प्रकार कि चाहिए हो टेक्न कल हो फिनेंशियल हो सक्षिये सेह ने छोścią initi हयो Going B के तरफ जोड़ रहे हैं बांक के उद्यमिता ने बड़ी पैमाना पर बाने प्रेयरित करें और बहुत सारा लोगाने लाभानवित करें ग्राउन्ड रियलेटी यानि की जमीन से जुड़ करके आपना परिवाना ने बीके साथ में योगदान करें और सच भारत का इसकीम में आपको एक बहुत बड़ और वोचार हैं कि हर भारती युवा जो में विशेश तोर से ऐसी एस्टे का जो आपने युवा हैं विमेंस हैं महिलाओं हैं जो कि आपने साथ में लगवगादी जन से आपने चीज में कवर हुए तो आज सब ने एक नया तरीका सो उद्यमिता की तरफ में प्रोच्सान क गाओं में कुछ पिछ डर जाएं प्रधान मंत्री स्टेंड अप युजना जो आपने साथ में लिया गई गई है और वहां पर डिकी ने एक सुझाव ये दिया कि क्यो ना जो एस एस टी युवा और महिलाओं को रिन के लिए व्याफसाई के लिए जो रिन चाहिए होता है उसमें लगभग एक जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो युजना इस प्रकार से बनाई गई कि क्यो ना भारत के हर ब्रांक के हर ब्रांच को कंपल सरी किया जाए कि कि वो एक S.C.S.T. या एक महिला उद्यमी को लोन दें और ये रिन भी बिना गारंटी के दिया जाए क्योंकि गारंटी इस समधाई के पास में होता नहीं है और दूसरा अनुभव की जो एक बात आती है कि सब अनुभव नहीं है इस वज़े से आपको लोन नहीं दिया जा एक स्टार्ट अप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया एक मुहीम की शुरुवात की और आठ अप्रेल 2016 को स्टैंड अप इंडिया योजना, स्टैंड अप इंडिया रिन सुवीधा बिसी कि लिपने मूर्त रूप में आई जब से आई आज तकरीबन दो साल हो गए हैं, तकरीबन 51,000 के आसपास जो है, इसके लाभारती हो चुके हैं और इसके अंदर जो एक मैंटरिंग एजेंसी है, उसमें डिकी ने अपना बहुत महत्वपून रूल अदा किया है, डिकी एक बहुत महत्वपून मैंटरिंग एजेंसी इसमें है आपके डिकी के माधिम से जो महका भायाने जी तरीका के उद्धियुमिता के जो प्रेणा मिल रही है डिके लिए डिकी नहीं में सादवात देता हूँ है मैं बात कराऊं गोरा सबसे गोरा सब यूजना के अंदर आपने विश्यस्तर से से सेस्टी का यूवर्क ने उद्धि पात्रता है जिके मातिम सों एक आदमी माविधन कर सके गों करी जिन बात दें में लक ल act स Watts एक तो है उनका उम्र की पात्रता अठारा साल के ओपर की उम्र नों ने मागई थी दूसरी पात्रता है अपनी ग्रिंफिल्ट्टव होना चीए फिल्ट का मतलब होता है कि नह उद्यमी नहीं फिल्ट के अंदर वह काम करना जिसने कुऑ पहले बिजनस नहीं किया हो फस्रे और पहले उद्हम नहीं होने सी उनका लगंगा जैना यह उनक्त जो को आपने योज़वर के लिए बस च्छोटी Sए आउो सकता है कि वह विखती है और बिने एक नए उद्हम के आउशकता है पराणा उद्हमियां के लिए छबसे कोई सारी स्किम से लेकिन महान को नया तरीका सूँ नया भारत का नया विकास के लिए जो आवशक्ता है विसेश तोर सावशक्ता है कि वो नय उद्धिमी के रूपना हुए अब भी जो टार्गेटड है कि आपका आत्रा लोगाने मुलाभान वित कर देशना सरकार को टार्गेट कहीं चाल रहे हैं देखे जैसा कि मानियो प्रदानमंत्री जी ने कहा अगर भारत की हर बैंक की हर ब्रांच अगर अपना टार्गेट पूरा कर ले कम से कम एक SC, ST और एक महिला उद्दिमी को भी दे दे तो भारत में आज की तारिख में एक लाख 25,000 ब्रांचेज हैं सारे बैंक की मिलाकर यानि तकरीबन हम धाई लाख महिला और SC, ST उद्दिमी तैयार करना चाहरे हैं यह हमारा एक प्राइमरी टार्गेट है यानि की रिन की विएस्था के लिए आपनों सरफ टार्गेट है कि अपने युवा साथी बस तैयार है वे मान सकता है और आपने लोन लेबा क्या हो सकता है एक रिन में एक रिन की प्रक्रति कहीं है मलब काई तरीका सापा इन लोन देशां भी कोई शर्टां काई है काई तरीका की यह जान करें आपने दरस बहें के लिए देखे बिसीकली इस युजना के अंतरगत 10 लाग से लिके और 1 करोड तक का रिन दिया जाता है और अब तक क्या होता था कि उद्यम करने के लिए आपको सावधी रिन दिया जाता था वरकिंग कैपिटल के लिए यानि काम करने के लिए पूंजी उपलब नहीं होती थी तो इस scheme में इसे composite loan कहा जाता है इसमें आपको term loan भी दिया जाता है सावधी loan भी और working के लिए पूंजी भी दी जाती है बाकि जहां तक रिन का इसमें ब्याज़दर का सवाल है इसमें ब्याज़दर basically base rate प्लस 3% अधिकतम रखी गई है मोटा मोटी देखा जाए तो 12-13% अधिकतम इसमें रिन की वो होती है ब्याज़ होता है साथ साल के लिए इसकी अवधी होती है और 18 महीने का इसमें वो period से moratorium period कहा जाता है बिसकिलिए वो अवधी होती है जिसके लिए आप रिन ना भी चुकाएं तो चलेगा बिन तो बिने रिलेक्स रहनों चाहिए तो 18 महीने के बार मौरेटरिम अवधी बाद से जिकंदर के वो आप पहले आपको विकास कर ले और जद बीकन खुद की इंकम सुरू हो जाए जद वो आराम से बिन चुकावा के स्तिम आ जाए तो माँखा विसेस तोर से गाओं में आज भी S.E.S.T. का जो वर्ग हैं बीकाए लोगा ने प्रोमोट करवा कि बहुत चादाव शक्ता रही परदानमंती जी भी एक वी तरह फोकस करे हो कि विसेस तोर से S.E.S.T. लोगा ने भी बिजनिस फिल्ड में कैंग लाए जा सके आज वर्मा साब एक बात और देखवान मिलेगे के ब्रेंडरेन आज भी है विसेस तोर से मांका एसेस ते का भाई बंदू भी बहुत सारी प्रगति कर रहे हैं कम्प्रूटर और बहुत सारा फिल्ड में बहुत सारा माँग जा रहे हैं बास सबने आपने वापस आपना गाउं के तरफ आपने इस्थाने तरफ तरफ या यू बोलो कि मैक इन इंडिया को जो प्रधान मंत्री जी को सबने भी सु जोडबा के लिए ये देखवान के तरफ सापना एक प्रहजन कर रहे हैं तो इम आपने सरकार और आपना यू वर्ग काई तरीका से प्रगति कर रहे हैं देखें सब जहां तक ब्रेंडरीन का प्रश्ण आता है ये वाकई में एक बहुत बड़ी समस्या भारत सरकार के लिए भारत प्रदेश के लिए शुरू से भी रही है डिकी ने एक टेग लाइन चुनी है कि यूवाओं को नोखरी मांगने वाला नहीं बलकि देने वाला बनने का प्रयास करना चाहिए देखें किसी भी शेत्र में या किसी भी देश के लिए रोजगारों के अफ़सर सीमित होते हैं चाहे वो प्राइवेट में हो चाहे सरकारी में हो ऐसे में जैसा कि ब्रदानमंत्री जी हमेशा कहते हैं कि भारत का जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है यूवाओं की जो संख्या है वो विश्व में सबसे ज़्यादा है तो वो कम से कम दस यूवाओं को जो है रोजगार दे देता है तो हम इस तरह ये स्कीम बिसिकली स्टैंड अप इंडिया स्कीम उस मामले में एक सबसे बड़ा योगदान अपना दे रही है क्योंकि नए उद्यमी के लिए जो आपको एक पूंजी के आवशक्ता होती है वो आपको यहाँ पर मिल रही है जब आप एक नए विवसाय चलाते हैं उसके लिए आपको अनुभग के आवशक्ता होती है फॉर्म कैसे भरना है ट्रेनिंग कहां से लेनी है कौन से विवसाय को चुनना है यह सारी चीजों के लिए हैंड होल्डिंग इस स्कीम के अंतरगत दी गई है बहुत सारी भारत की सरकार की अन्य संस्थाएं हैं जिनमें की NSIC आता है National SCST Hub आता है MSME डिपार्टमेंट आता है जिलाओ जो केंदर आते हैं तो यह सारे डिपार्टमेंट मिलकर इस स्कीम को कारगर बनाने के लिए हर प्रकार के हैंड होल्डिंग सपोर्ट दे रहे हैं बहुत साब मैं इदी बात करूँ तो भारत के आत्मा तो गाउं में निवास कर रही है का यहाओ भी गाउं में निवास करures आत्मा इनी तो इनने मेरे गाउं का आद्मिक लिए बहुत बडोड़ी समझड़ अकheब बें इक खटबाइे करें गाओं का विकास करना है तो हमें रोजगार के उसर गाओं में ही ले जाने होंगे ना कि हम गाओं के विक्ति को शहर में लेकर आएं पहली चीज़ तो SCST समधाए कि जहां तक बात आती है कुछ ऐसे परंपरागत विवसाय हैं जिनमें उनकी महारत है लेकिन चुकि वो समय के साथ ना तो तकनीक के साथ जुड़ पाए और कॉंपिटिशन इतना हो गया कि उन विसाय को या तो ख़दखम हो गया है या बचे नहीं तो इस सूरत में हम कुछ ऐसे एरियाज को टार्गेट करते हैं जैसे कि हस्त शिल्प की बात करें या जैसे की बात करें हम फूड प्रोसेसिंग की एग्रिकल्चर भी किसानों की कितनी समस्या है हमारे हो रही है खेती की भूमी घटी जा रही है लोग किसानी छोड़ते जा रहे है किसानों की आये को बढ़ाना या दुगना करना सरकार, राजजय और केंदर सब की एक प्रमुकता है तो हमने डिकी के माध्यम से कोशिश की कि क्यो ना फूड प्रोसेसिंग में युवाओं को जागरुक किया जाए आजकल ऐसा हो गया है कि गाउं के पास ही अगर आपके जमीन है तो बिना भूब परिवर्तन के आप वहां पर व्योसाय लगा सकते हैं तो उसी गाउं के युवा उसी गाउं के अंदर अपनी ही जो उपज वहां होती है उसी में वैल्यू एड़ करके व्योसाय बन सकते हैं इसी में दूसरी चीज़ें आती है डेरी उद्द्योग आ गया डेरी के लिए काफी काम किया जा सकता है देखे यदि यूआ एक बार ये ठान ले कि मुझे व्यावसाए ही करना है तो उपाए बहुत है बिल्कुल सही बात है, कि जब ठान ले तो परवत भी पानी बन जाता है परवत परवी रसी एक बहुत नवरम रसी भी एक निशान बना देती है तो निस्चे तो यूआवर की शक्ति को आंकलन बहुत बड़ा है, बहुत महत्व है, वोई यूस्ट डिविडेंट है भारत के लिए, गौरा साथ एक बात है कि यह जो आपनी स्कीम है प्रदान मन्त इसकेंडर प्यूजन है, बी के लिए ममाखा लोग बाग तहां तक कहां प पोर्टल बनाओ है, इसका नाम है www.standupmitra.in, यह गौर्मेंट ओफ इंडिया के बनाएवा है, आप डिरेटली अपनी अप्लिकेशन जो है यहां पर ऑनलाइन पोस्ट कर सकते हैं, दूसरा तरीका यह है कि आपका हार डिस्टिड लेवल पे एक LDM अधिकारी अपरेंट कर र मैनेजर के लिवल पे भी काम हो सकता है, LDM भी इसमें सपोर्ट करते हैं और जो ओनलाइन पोर्टल है, उसमें वी वैस्ता मौज़ूत है अब हम बात करेंगे हर बैंक एक एक आदमन लोन देशी है, तो यह मिनिमम है के मैकजिमम है? कम से कम एक को तो देना है, ज्यादा तो खूब सार आदमन जत्रानी बहुत समर्ट सब्सक्राइब देना है, लेकिन आपन कम सो कम एक एक विक्तितों अंदर हर ब्रांच के लिए एक टार्गेटेड जोब है, बिलकुत है, एक बात है कि आदमी जद आपको व्योसाय सुरू आपको जोड़ना चाहूंगा, जब भी बैंक किसी को रिंड देता है, तो बैंक ये सुनिश्चित करना चाहता है कि सब मेरा पैसा वापस आएगा, दूसरी चीज, तो हमें बैंक को ये विश्वास दिलाना होगा कि जिस प्रोजेक्ट के लिए आप रिंड दे रहे हैं, व अपसे को लिटरल नहीं लिया जाएगा, लेकिन भारत सरकार ने क्रेडिट गारेंटी का एक स्कीम बनाई हुई है, यानि उस रिंड की जो गारेंटी है वो भारत सरकार अपने उस फंड से देगी, दूसरा, जब आप विवसाय लगाएंगे और उस विवसाय का जो एक अस एक वाइबिलिटी होती है, एक C.A. तैयार करता है, बैंक हमेशा एक वाइबल प्रोजेक्ट को लोन देने में हमेशा आतु होता है, तो जो भी तीन चीज़ें हो जाएंगी, तो जो भी लाभारती है उसे रिपे करने में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, बैंक प्यास व और ने रोजगार सो जोड़े जाए, विकी आर्थिक समयशा को समयदान करे जाए, यह मांका यूवर कर लोग भी एपास करें या आपके परिक्सा या आपके पढ़ाई पूरी कर ले तो फिर रोजगार के तलास के इस्तितिमा जाएं, चाहे रोजगार मांगबा के इस्ति दोनिया इस्तितिमा हो, दोनिया इस्तितिमा हो, बाने एक रोजगार सो जोड़बा के सकत आउशकतर है, सरकार के और भी स्कीम से जाएं, एक मुद्रा यूज़ना है, जी के तहत भी एंटरपर्नेर से पने परोचसाम देबा की भारत सरकार के एक महत्वा कांग सी तो समानता है, और काहीं इमें अलग से फीचर है, देखे सब मुद्रा बेसी के लिए अगर पूरे डेटेल में देखा जाए तो मुद्रा शॉर्ट फॉर्म है, माइक्रो यूनित्स डेलॉप्मेंट एंड रिफाइनस एजेंसी लिमिटर, एक कंपिनी बनाए गई इसके द रिंड दिये जाएं, ताकि वो अपनी उद्यमता को विक्सित कर सके, यानि ये मुद्रा रिंड बेसी कली उनके लिए है, जो आलरडी किसने किसी व्यवसाई में है, नए व्यवसाईयों को भी इसमें दिया जाता है, इसमें बेसी कली तीन स्कीम बनाई गई है, एक है किशू इसकीम के अंतरगत पचास हजार तक की अधिकतम सीमा है रिंड की, किशोर के अंदर पचास हजार से उपर और पांच लाग तक का रिंड दिया जाता है, और जो तरुन है, उसके अंदर पांच लाग से उपर और दस लाग तक, जैसा कि चुंकि ये इसकीम एक ऐसे के लिए है जिनने जिनकी पेइंग केपसिटी है जिनका बिजनेस टर्ड नहीं है तो इसके अंदर भी का जो ब्याज की दर है काफी कम रखी गई है बेस रेट प्लस 0.5% के आसपास होती है मैक्सिम बारा परसेंट के होती है इसमें भी गैरेंटी के आउशकता नहीं होती है पर इसमें भी सबसे बड़ा फोकस बिसीकली शिशु वर्क को दिया गया है अभी तक तक तकरिबन बारा करोड इसके जो हैं लाभारती हो चुके हैं और यह संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है आप कह सकते हैं कि जो एक साइकल के पंचर लगाने वाला अगर कोश चाहता है कि साब मैं कलको ट्रक का फिंचर बनाओं मुझे तो इतना सा लाब मिल जाए यह बिल्कुल से यह वो देने के लिए यह प्रधान मंत्री की बहुत ही महत्वक अंक्शी होजना है और काफी सफल रही एक वर्मा साब आपने करें कि SST का भाई गाउं में और सहरा में भी र करवा की एक दिखावा की एक बहुत ज़्यादा जरूत पड़े हैं डिक्की और डिक्की जैसे और अशी आपने और भी संस्तावां सरकार की जम्यदारी समाज की जम्यदारी डिक्की की जम्यदारी डिक्की जैसे और भी आपने संस्तावां की जम्यदारी ने आपका एमें HPCL जो कमपनियां होती हैं इनमें बल्क LPG ट्रांस्पोर्टिशन के लिए टेंकर का एक टेंडर निकलता है SCST वर्क के लिए उसमें साड़े बाइस प्रतिशत का आरक्षन है किन्तु हमारे युवाओं को न तो इसके बारे में पता था और अगर पता भी है तो साब रिंड कहां से लाओं बैयान सिलाक के गाड़ी कैसे खरीदेंगे जी बिल्कुल है तो मैंने सौर भी है हमने क्या किया उस केस में डिक्की ने पूरे भारत के अंदर तकरीबन सौ के उपर हम लोगों ने सेमिनार किये लोगों को जाकर जागरोग किया पहले तो ये जगाया कि व्योसाइ कीजिए इस अवसर के बारे में बताया इसके लाबहानियों के बारे में बताया और आप येकेन मानिये 5400 गाड़ियों का एक कोटा था उसमें से पूरे प्रियास करने के बाद तकरीबन 200 के आसपास गाड़ियां लगाने में और 800 नए लाबहारती इस स्टेंड़ अप इंडिया के इंतर के बुनाने में हम व्हाम याब रहे है तो इस समस्या का हल हम इस तरी के से निकाल रहे हैं पूरे राजस्तान में हम लोग जा जाकर सेमिनार करते हैं, उसमें हम NSIC, NSSH और बाकी दूसरे सरकारी जो संस्थाएं हैं, उनका भी सहयोग लेते हैं, अभी हमने धौलपूर में एक सेमिनार किया, और दो दिन पहले हमने जेसलमेर और बाडमेर में भी किया, यहने भारत सरका कि नीती आयोग ने जो आकांगशी जिलों के एक लिस्ट बनाई हुई है, राजस्तान के पांच जिले हैं, और हमने अभी दो जिले उसमें कवर किये हैं, जेसलमेर और धौलपूर, और यकिन मानिये हमें बहुत अच्छा रस्पांस मिला, तकरीबन दोसों के आसपास जो ह उद्यूम हमारे पास आये, कि साब हम उद्यूम करना चाहते हैं, डिक्की ने उने हर प्रकार से सपोर्ट किया, जैसे जेसलमेर में जीरा है, बाड मेर में जिबसम का काम है, हस्त शिल्प का काम है, धौलपूर में चमड़ा उद्यूम है, तो कहने का मतलब ही कि सेमिनार के माध्यम से डिक्की जागरूपता पैदा करने की कोशिश कर रही थे, वर्मा साब मेरे एक बात और भी है, कि एक आदमी ने उद्यूग के लिए परोटसाइट करे गया है, उद्यूग लगा बाके पाच्छे बीबी ने एक कंटिनिस शिक्सा की मॉनिटरिंग की या बी के स ही गती सिल्ता के साथ में जुड़ रह सके, यानि कि बिजनिस शुरू होगो, अब बिजनिस ने मेंटेन राकवाटे भी आपने एक शिक्सा की जरूत है, बी के लिए भी मान जरूत है शिक्सा की. देखे, सब बिलकुँ सही बात है, अगर ऐसा नहीं कि बच्चा चलने लग गया तो आप उसे छोड़ देंगे. और वैसे भी माना जाता है कि किसी एक व्यवसाई की इस्थिर था पाने के लिए उमर होती है पांच साल, जब तक व्यवसाई शुरूत से अपने पहले से हैं, उसमें 10 लाग से लेके 3,000 करोड तक के टर्नोवर वाले कमपनिया हैं, तो डिक्की के पास बैसिकली अनभव की कमी नहीं है, तो हम उनके माध्यम से कमपनियों को जब तक वो उस्थिर ना हो जाएं, उन्हें सामान कहां से लेना है, उन्हें मार्केट कहां से मिलेग या उन्हें तकनीक किस तरीके से लेनी है, एक्जिबिशन में पार्टिस्पेशन हो गया, तो हर चीज के लिए डिक्की उनको हैंड होल्डिंग सपोर्ट देती है, वियॉस्थायल लगाने के बाद भी, इसी में मैं आपको एक चीज और जूड़ना चाहूंगा, जैसे कि अपने बताया, अभी वियॉस्थायल लगा लिया, लेकिन सामान कहां बेचेंगे, ये एक सबसे बड़ी समस्था, जै मेरा बिलकुल ये एक महतुपन सवाल है, कि आज ये आपका प्रेवेट सेक्टर में देखां, तो बहुत सारा लोगां के लिए ट्रेड मार्क हैं, और मार्क का नाम सोबां का समान बिक जाए, लेकिन एक नया सिरास, एक नया मेरे कोई भाई काम कर रहे है, अभी तो नाम भी हुजा अगर कोनों सेके तो लोगां की रिलाइबिलिटी, भी के विश्वस नहीं था, भी की क्रेडिबिलिटी, आब आटे बहुत टाइम लाग भी गुडविल बनाबा का समय तक नया एंट्रेप्रेणर ने एक बहुत बड़ी धरती चाहे, नहीं तो वो फैल हो जाए, बहुत बड़ी सम्भावनर है, तो बिन सफल लुबाज के लिए आपने आउशकता है, कि आप में मार्केटिंग काटे भी एक सिक्षा की दिशा र रूप से गैरेंटी हो गई, एक चीज़, दूसरा जहां तक मार्केट का सवाल है, फिर से डिक्की के प्रयासों से तकरीबन दो हजार बारा में एक केंद्रिय सरकार खरीद नीती आई थी, जिसे सेंट्रल पब्लिक प्रकॉर्मेंट पॉलिसी कहते हैं, जो दो हजार पंद प्रतिशत सुक्ष, लगू और मध्यमवर के कंपनियों से खरीदा जाएगा और उसका 20 प्रतिशत, याने कुल का 4 प्रतिशत सिर्फ S.C.S.T. के M.A.C. कंपनी से ही खरीदना है, याने अगर मोटा मोटे शब्दों में कहूं, तो आज 25,000 करोड का जो मार्केट है, वो भा ढूंड रहे हैं कि सब S.C.S.T. के हमें उद्द्यमी चाहिए हैं, क्यांकि हमें ये 4 परसेंट का टार्गेट पूरा, तो मार्केट है, डिक्की ने अपने प्रयासों से आज मार्केट क्रियेट कर दी है, आज हमें जरूत है उद्द्यमियों को तयार करने के, धन्यवाद करी जा सके कि आपना S.C.S.T. का भाई आपनी मेलावां एक प्रगती विशेश तोर से नई एंट्रप्रणोर की प्रगती का पायदान पर आगे बढ़ सी देश की और खुद की एक दिसा बदल देशी इप्रगती की सुबकामना के साथ में आज आपनी वारतान ज्याओं व झाल